हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल ChainSIR में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा आपके जो सोशल एंड political लाइफ है उसका जो chapter 5 Panchayati Raj local government of rural areas का जो कंप्लीट एक्सरसाइज वर्क है आपको यहाँ से मिलने वाला है। तो मेरे साथ जुड़े रहिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको जितने भी नए वीडियोस आपके चैप्टर से रिलेटेड अपलोड हो रहे हैं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। सो हम फर्स्ट जो आपका एक्सरसाइज देखें तो वहां पर आपको मिलता है फिलिंग द ब्लैंक्स। तो फिलिंग द ब्लैंक्स के फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो local government in the villages is also known as Panchayati Raj, यानी जो Local Government है उसको Panchayati Raj के रूप में जाना जाता है। Then the head of the village panchayat is known as a sarpanch या फिर प्रधान, या सरपंच या फिर प्रधान के रूप में आप जानते हैं इसको। देन थर्ड जो है आपका जो ग्राम सभा है वो इलेक्ट करता है मेंबर ऑफ द ग्राम पंचायत, यानी जो ग्राम पंचायत के जो मेंबर्स है उसको ग्राम सभा इलेक्ट करता है। देन द न्याय पंचायत है या फिर हम उसे विलेज कोर्ट भी कहते हैं, disappear speedy justice to the villagers, यानी ये आपके जो विलेज जो कोर्ट्स होते हैं डिस्पर्स करते हैं आपके स्पाइडी जस्टिस, तुरंत जो न्याय दिलाते हैं वो है आपके न्याय पंचायत। तो ये आपके जो फिलिंग द ब्लैंक्स के आंसर हुए। देन आपके ट्रू एंड फॉल्स वाले आपके क्वेश्चंस को मिलेंगे। तो फर्स्ट है आपका मेंबर ऑफ द ब्लॉक समिति इलेक्टेड द सरपंच, ये आपका फॉल्स है। ये ग-, आपके जो मेंबर ऑफ जो आपके क्या होते हैं न्याय, आपके जो ग्राम पंचायत ग्राम सभा होते हैं और गांव के जो लोग हैं जिनका एज जो एटीन ईयर्स हो गया है और वो इलेक्ट करते हैं। Then member of the block samiti elected the panchayat secretary, ये भी आपकी फॉल्स है। पंचायत समिति आपके जो ब्लॉक समिति है वो पंचायत सेक्रेटरी को इलेक्ट नहीं करती, ये जो है सीधा अपॉइंट होता है गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये भी आपके फॉल्स हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि member of the block samiti elect their प्रमुख, ये जो ट्रू है, अपने जो ब्लॉक समिति के जो मेंबर्स है अपने जो हेड है प्रमुख है उनको इलेक्ट करते हैं। देन आपका fourth number member of the block samiti elected their block development officer, ये भी फॉल्स है, इसको भी गवर्नमेंट है वो अपॉइंट करता है। देन आप नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है ब्रीफ वाले जो क्वेश्चन है उसमें आप why is local self government necessary, local self government necessary क्यों है, तो ब्रीफ में आंसर है तो local self government to take care of issues like sanitization, आपके जो water supply, electricity supply, maintenance of road, इनके लिए नेसेसरी। आप इतने पॉइंट्स भी आप नोट करते हैं तो आपको पूरा मा-, मार्क्स मिल जाएगा। फिर आपके और जो आप नोट करना चाहे तो आपके जो नीचे एक और पॉइंट दिया हुआ है, this issues are best management at the local level. Then next आप देखेंगे name the various level of Panchayati Raj system in rural areas. आपके Rural Areas है तो उसका जो डिफरेंट जो लेवल है जिसमें आपके जो सबसे थ्री जो टायर जो सिस्टम्स है जिसमें आपके ग्राम पंचायत आते हैं जो आपके विलेज लेवल में होते हैं, द पंचायत समिति आता है वो आपका ब्लॉक लेवल पर होता है, और थर्ड जो आपका जिला परिषद जो आते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं। तो ये जो थ्री टायर सिस्टम है। देन नेक्स्ट आपको मिलता है आपके जो the Gram Sabha consist of all adults of the village. Gram Sabha क्या होता है, तो जिसमें जो जितने भी एडल्ट्स होते हैं जो वहाँ पर शामिल होते हैं वो ग्राम सभा विलेज में, तो वो ग्राम सभा कहलाता है। Then why is local self government describe as power to the people. अब यहाँ पर आया कि जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है वो डिस्क्राइब की power of the power to the people कहा गया है। सो, यहाँ पर आप जो देखोगे तो ये जो because local self government take democracy to the common people, यानी जो ये हमारा हम बात करें डेमोक्रेसी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है तो कॉमन पीपल तक डेमोक्रेसी को ले जाता है। Then people at the village level try to become self sustained and become capable of managing their own affairs. यानी यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो आपके लोकल जो सेल्फ गवर्नमेंट है वहाँ पर पीपल्स को डेमोक्रेसी से जानने का मिलता है, साथ ही साथ अपने जो मैनेजिंग ओन अफेयर है, अपने जो प्रॉब्लम्स है उसको वो समस्याओं को लोकल लेवल पर समझकर वो सॉल्व कर सकते हैं। देन आपके give your answer in three or four sentence, ये थोड़े से लॉन्ग आंसर वाले तो थ्री आर फोर सेंटेंस में थ्री जो फंक्शन आपके विलेज पंचायत के बताने हैं। तो जो कंस्ट्रक्शन विलेज रोड्स है उसको रिपेयर करना है उसका काम होता है, मेंटेन करना है ड्रिंकिंग वाटर के लिए पब्लिक वेल्स है, टैप्स है उनको मेंटेन करके रखता है और रिकॉर्ड रखता है बर्थ और डेथ का। देन सेकंड क्वेश्चन है एक्सप्लेन how न्याय पंचायत फंक्शंस, न्याय पंचायत कैसे काम करता है। तो यहाँ पर विलेज कोर्ट हम न्याय पंचायत की बात करें तो has more than one village under its control, यानी जनरली यहाँ पर एक या एक से ज़्यादा विलेज है उसके अंडर कंट्रोल में हो सकते हैं, जनरली एक ही विलेज होता है वहाँ पर। देन ये जो है प्रोवाइड करता है चीप और स्पाइडी जो जस्टिस है, यानी सस्ते दर पर यहाँ पर कोई फीस नहीं लगता है और जनरली जल्दी ही न्याय हो जाता है। देन नेक्स्ट आपको मिलेगा क्या कि हाँ deal with minor cases like petty thefts, यानी जो छोटे छोटे जो केसेस है, यानी गांव में किसी के यहाँ चोरी हो गया, कोई झगड़ा झंझट हो गया, सो उसी का ये जो है समाधान करता है। यहाँ पर इनको सजा देने का, जेल में भेजने का अधिकार नहीं होता है। देन नेक्स्ट आपका थर्ड क्वेश्चन है कि ब्लॉक समिति directly encourage agriculture and cottage industries, यानी जो ब्लॉक समिति है वो कैसे बढ़ावा देता है एग्रीकल्चर है और जो कॉटेज इंडस्ट्रीज है उसको। सो ये जो है इंकरेज करता है, क्या करता है कि एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंटेशंस है, यानी वो जो एग्रीकल्चर को बेहतर जो डेवलप करने के लिए जो प्लान्स जो बनाए गए हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का जो काम है, इम्प्लीमेंटिंग करने का जो काम है वो करता है। देन वो सीड डिस्ट्रीब्यूट करता है, फर्टिलाइजर्स है, वो डिस्ट्रीब्यूट करता है किनको, फार्मर्स को। देन स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्रीज है उनको प्रमोट करता है। सो ये इसका आपका थर्ड का answer. Then what is the composition of जिला परिषद। अब जिला परिषद के कंपोजिशन क्या है, तो जो जिला परिषद में वहाँ पर देखेंगे तो ऑल द प्रेसिडेंट होते हैं ब्लॉक समिति के जो डिस्ट्रिक्ट के, वो उनके आपके मेंबर्स होते हैं। Then member of state legislatures होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, म्यूनिसिपल बोर्ड्स होते हैं, मेयर्स होते हैं। ये सभी आपके जो डिस्ट्रिक्ट के ये आपके जिला परिषद में शामिल होते हैं। देन सीट जो है रिजर्व किया जाता है कितने के लिए, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल जो ट्राइब से बिलोंग करते हैं उनके लिए सीट रिजर्व होता है। साथ ही साथ वन थर्ड जो सीट्स है वो वुमेन्स के लिए भी रिजर्व होते हैं। तो ये आपके कॉम्पोजिशंस हुए किसके, जिला परिषद के। देन आप मल्टीपल चॉइस आपको क्वेश्चन मिलेगा, उसमें आपके आंसर यहाँ पर दिए हुए हैं। एक आपका फर्स्ट है, देन सेकंड का सी है, आपका थर्ड का सी, फोर्थ का सी, देन आपका फिफ्थ का बी। तो ये आप अपने नोटबुक्स में, आपके बुक्स में आप नोट डाउन कर सकते हैं। देन आपको नेक्स्ट मिलता है आपका value based question. So value based question का आंसर आपको दिया हुआ है यहाँ पर। So the people of Amol panchayat have learn to work as a team. They are cooperative and sensitive to social issues, they are proactive and resourceful. तो ये अमूल्स के बारे में बताया गया। तो यहाँ पर ये वैल्यू बेस्ड जो क्वेश्चंस आपके बुक्स में दिए हैं उसका आंसर। तो ये यहाँ पर आपके जो चैप्टर है उसके का जो एक्सरसाइज है क्वेश्चन का पूरा आंसर यहाँ पर आपको दे दिया गया है। आपके लिए बहुत हेल्पफुल है, आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल है। यहाँ से आप बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, अगर कुछ डाउट्स है अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको प्रॉपर जो अदर जो वीडियोज़ है उसके नोटिफिकेशन मिल सके। So okay, thank you.